नूंह पुलिस ने ऑपरेशन आक्रमण 11 के तहत विभिन्न अपराधों में संलिप्त 31 आरोपियों को दबोच लिया है, जिनमें अवैध शराब, चोरी की मोटरसाइकिल, स्कूटी सहित अवैध हथियार बरामद। सोनाक्षी सिंह एडिशनल एसपी नूंह ने कहा है कि गत 23 जून 2024 को पुलिस महानिदेशक हरियाणा शत्रुजीत कपूर के आदेश अनुसार समस्त हरियाणा में अपराध नियंत्रण हेतु ऑपरेशन आक्रमण 11 चलाया गया, जिसके तहत जिला पुलिस ने विभिन्न आपराधिक मामलों में संलिप्त 31 आरोपियों को धर दबोचने में सफलता हासिल की। ऑपरेशन आक्रमण 11 के तहत चले विशेष अभियान में नूंह पुलिस की सभी अपराध जाँच शाखा एवं थाना व चौकी स्तर पर कुल 35 टीमों का गठन किया गया था, जिसमें एक सौ चौरानवे पुलिस अधिकारी कर्मचारी ने कार्रवाई करते हुए अलग-अलग मामले में निम्नलिखित उपलब्धि हासिल की है। बता दें कि नूंह पुलिस ने ऑपरेशन आक्रमण 11 के तहत आबकारी अधिनियम के तहत एक मामला दर्ज करके उसमें एक आरोपी को गिरफ्तार किया। उसमें 38 बोतलें देसी अंग्रेजी अवैध शराब बरामद की गई। इसके अलावा कार्रवाई करते हुए शस्त्र अधिनियम के तहत दर्ज एक मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया और एक देसी कट्टा पिस्टल व एक कारतूस को बरामद किया गया। साथ ही साथ निरीक्षक विमल राय, प्रबंधक थाना साइबर क्राइम नूंह के नेतृत्व में गठित अलग-अलग टीमों ने अलग-अलग स्थानों से साइबर अपराधों में संलिप्त सात साइबर अपराधियों को धर दबोचने में सफलता हासिल की है। आरोपियों के कब्जे से आठ फर्जी सिम कार्ड, आठ मोबाइल फोन व दो एटीएम कार्ड बरामद किए गए। वहीं आपको बता दें कि खास बात यह है कि नूंह पुलिस ने वाहन चोरी के मामले में चार वाहन चोरों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से सोलह चोरी की मोटरसाइकिल व एक स्कूटी को बरामद करने में सफलता हासिल की। वहीं अन्य आपराधिक मामले में संलिप्त आठ आरोपियों को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। एडिशनल एसपी नूंह का कहना है कि ऑपरेशन आक्रमण 11 के दौरान जिला नूंह पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के तहत लेन चेंज के जुर्म में 160 गाड़ियों के चालान भी किए हैं। सभी मामलों में आरोपियों के खिलाफ संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज करके आगामी कार्रवाई अमल में लाई गई। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
तो जैसा आपने बताया डीजीपी सर के ऑर्डर के अनुसार हमने नूंह जिले में ऑपरेशन आक्रमण 11 लॉन्च किया था और उसमें हमें अच्छी सफलता मिली है। हमने लगभग 200 लोगों पुलिस कर्मचारियों के साथ में हमने 35 टीमें बनाई थी जिन्होंने इस ऑपरेशन आक्रमण में अपराधियों की धरपकड़ करी है और इस सिलसिले में हमने सात एफआईआर दर्ज करी हैं और टोटल 31 लोगों की अरेस्टिंग की गई है अलग अलग केसेस के अंतर्गत।
और इसमें एक बड़ा, बड़ी सफलता एक ये रही है, बड़ा अचीवमेंट ये रहा है कि हमने एक वाहन चोरी के गिरोह का जो है पर्दाफाश किया है और उसमें, उनमें अपराधियों को हमने पकड़ा है और उनके साथ साथ हमने सत्रह व्हीकल्स भी रिकवर किए हैं, जिसमें से सोलह मोटरसाइकिल और एक स्कूटी की भी रिकवरी हुई है। और इसके अलावा एक एटीएम कटर के अपराध में भी अपराधी को पकड़ा गया है और 160 लोगों का लेन ड्राइविंग का भी चालान किया गया है।